हेलो एंड welcome दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज हम फिर से एवरेज के कुछ क्वेश्चन करेंगे, एवरेज के बारे में पढ़ेंगे, कुछ मज़ेदार मस्त मस्त क्वेश्चन करेंगे। तो आप कॉपी पेन उठा लीजिए और ध्यान से इस वीडियो को देखिए। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, जो पिछले वीडियो हमने कराए हैं उनके भी एक दो क्वेश्चन ले लिए हैं, जिससे आपका रिवीजन भी हो जाए और कुछ नए नए क्वेश्चन जो पेपर में आते हैं उनके पे भी हम बात करेंगे। तो देखिए यहाँ से पहला क्वेश्चन है, ग्यारह परिणामों का औसत पचास है, यदि प्रथम छः परिणामों का औसत उनचास हो तथा अंतिम छः का औसत बावन हो तो छठा परिणाम ज्ञात कीजिए। देखिए दोस्तों, ऐसे क्वेश्चन की करने की हमारी अप्रोच क्या रहेगी। ऐसे क्वेश्चन मैं पहले के वीडियो में भी करवा चुका हूँ कि सत्रह पारियों में इनका औसत अड़सठ था तो अठारहवीं पारी में इनका औसत क्या रहेगा, उसी तरीके से ये है। तो हमारा अगर पार्ट फोर आपने नहीं देखा है तो वो भी देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो देखिए यहाँ पे कैसे करते हैं हम, ग्यारह का औसत है, ग्यारह परिणामों का औसत कितना है, पचास है। तो मैंने कह दिया ग्यारह ग्यारह परिणाम है और इनका औसत कितना है, पचास है। ठीक है भाई, ग्यारह का औसत पचास है। यदि प्रथम छः परिणामों का औसत उनचास है, देखिए प्रथम छः का औसत कितना है, उनचास है। प्रथम छः का औसत उनचास है, है प्रथम छः का औसत उनचास, बताओ है कि नहीं। क्वेश्चन बोल रहा है वही मैंने अभी लिखा है, ठीक है। फिर बोल रहा है अंतिम छः का, अंतिम छः का औसत बावन है, तो अंतिम छः का औसत कितना है, बावन है। दोस्तों अगर आपको कुछ भी नहीं आता है तब भी बस आप ध्यान से वीडियो को देखिए, आपको सब समझ में आएगा बिल्कुल। लेकिन आप धैर्य बनाए रखिए, क्योंकि बिना धैर्य के कुछ नहीं हो पाएगा। आप सोचो कि डायरेक्ट जादू की छड़ी है और आपको आ जाएगा, नहीं, धैर्य से आपको देखना पड़ेगा, टाइम देना पड़ेगा, तभी हो पाएगा। तो ऐसे कि हमने कहा ग्यारह परिणामों का औसत पचास है, यदि प्रथम छः परिणामों का औसत उनचास है तथा अंतिम छः का औसत बावन है, ठीक है, तो तो छठा परिणाम ज्ञात कीजिए, छठा परिणाम हमें ज्ञात करना है। तो एक बात बताइए दोस्तों, ये छः और छः बारह हो रहे हैं और ये ग्यारह ग्यारह परिणाम है, तो अगर हम बारह परिणामों में से ग्यारहवा परिणाम परिणाम घटा दें तो हमें वो छठा परिणाम मिल जाएगा। लेकिन हम यहाँ पे और आसान तरीके से भी करते हैं, ठीक है। तो ये देखिए यहाँ पे कैसे होगा। तो मैंने कहा यहाँ पे इनका औसत पचास था, इनका औसत उनचास है, मतलब एक कम है, एक कम है, तो वो माइनस वन लिख दिया। यहाँ पे देखिए बड़ा लिख देता हूँ मैं थोड़ा, अगर आपको नहीं देख पा रहे हो तो एक कम है, ये मत समझिएगा दोस्तों, इसका ये एक कम है, ठीक है, एक कम है क्योंकि ये पचास है और ये उनचास है, तो हमने देखा एक कम है। यहाँ पे देखिए ये बावन है और ये पचास है, मतलब ये दो ज़्यादा है, क्योंकि होना कितना चाहिए था पचास है बावन, तो ये दो ज़्यादा है। तो हमने कहा अगर एक कम है, औसत कम है, तो छः पे कितना कम होगा, छः कम होगा, क्योंकि देखिए ये अगर एक इंसान पे एक कम है, एक इंसान पे अगर एक कम है, तो अगर छः इंसान कर दूं तो कितना हो जाएगा, छः कम हो जाएगा, एक एक दो तीन चार पाँच छः हो जाएगा ना छः लोगों पे, तो छः कम हो गया। इधर देखिए, इधर मैंने किया इसका तो छः कम हो गया, इधर कितना ज़्यादा हो गया, अगर एक इंसान पे दो ज़्यादा है, एक इंसान पे प्लस दो है, तो छः इंसान पे कितना होगा, छः दूनी प्लस बारह हो गया, हो गया बारह। अब मैंने यहाँ पे देखा कि बारह हो गया। अब देखिए शायद आप देख पा रहे होंगे, हाँ। अब देखिए यहाँ पे और क्या किया मैंने, कहा कि अगर इन दोनों को जोड़ दें हम तो बारह में से छः का कितना बचा, छः।
छः बचा और पचास और छः छप्पन, तो हमारा जो छठा परिणाम है वो क्या आ गया, इन दोनों का जोड़ क्या आ गया, पचास और छः छप्पन। अगर यहाँ पे माइनस का छः होता तो हम पचास में छः घटा देते, यही हमारा वो छठा परिणाम है। तो I hope दोस्तों आप समझ पा रहे होंगे। हम और मज़ेदार क्वेश्चन लेते हैं, बस आप धैर्य शांति से इस वीडियो को देखिए। अच्छा देखिए दोस्तों, मैं एक मिनट इसका वो सॉल्यूशन और बता देता हूँ। अगर आप इसको बेसिक मेथड से करना चाहें तो उससे कैसे कर सकते हैं। हमने कहा ग्यारह परिणामों का औसत कितना है, ग्यारह परिणामों का औसत पचास है, ग्यारह परिणामों का औसत पचास है। तो हम जानते हैं, अगर बेसिक नहीं देखा है आपने तो वो आप देखिए देख लीजिए हमारे पुराने वीडियो, उसमें हमने बताया है औसत क्या होता है और उनका योग क्या होता है। तो हमने कहा ग्यारह परिणामों का योग कितना होगा, हमने कहा अगर औसत ग्यारह का पचास है तो उनका योग कितना होगा, ग्यारह गुणा पचास होगा, ठीक है। तो कितना आ गया, पाँच सौ पचास आ गया इनका योग, ठीक है, ग्यारह परिणामों का। प्रथम छः परिणामों का औसत उनचास है, तो प्रथम छः का, प्रथम छः का, प्रथम छः का जो परिणामों का योग होगा, प्रथम छः का योग होगा वो कितना होगा बताओ। अगर इन छः का जो वो ये एवरेज है वो उनचास है तो छः गुणा उनचास, इनका गुणा करोगे तो छः नम चौवन की उनतीस, दो सौ चौरानवे, ठीक है। अंतिम छः का, अंतिम छः का, ठीक है, तो अंतिम छः का परिणामों का औसत कितना है, अंतिम छः का योग पता करें तो हम देखिए, हम जानते हैं दोस्तों इस फॉर्मूले से औसत बराबर होता है, औसत बराबर ये मैंने रटाया हुआ है, औसत बराबर कुल परिणामों का योग, ये मैंने बिल्कुल आपको बिल्कुल बेसिक से बताया हुआ है, आप बस प्लेलिस्ट में जाइए और पुराने वीडियो देखिए। कुल परिणामों का योग, योग बटे कुल परिणामों की संख्या, ये फॉर्मूला होता है परिणामों की संख्या, ठीक है दोस्तों। तो देखिए यहाँ पे कुल परिणामों का योग अगर हमें पता करना है, ग्यारह परिणामों का योग पता करना है, तो ये यहाँ पे गुणा हो जाएगा, औसत में गुणा हो जाएगा किसका, कुल परिणामों की संख्या का। तो यहाँ पे औसत कितना है पचास, पचास में गुणा होगा, कुल परिणाम कितने हैं ग्यारह, ग्यारह का। तो ये फॉर्मूले से हमने इन इसको भी ऐसे ही बना दिया। हमने कहा प्रथम छः का योग, तो हमने छः का औसत कितना है यहाँ पे उनचास रखा और छः रखा, छः उनचास गुणा होगा। ऐसे ही अंतिम छः, तो अंतिम छः का छः और औसत कितना है इनका बावन, तो बावन। मतलब कि कहने का मतलब है दोस्तों हमने यहाँ से ये निकाल लिया, अगर औसत आ जाएगा इधर, औसत इधर आ जाएगा तो यहाँ पे क्या गुणा हो जाएगा इसका, यहाँ पे कुल परिणामों का योग, कुल परिणामों की संख्या, परिणामों की संख्या ये यहाँ पे आ गया है, ठीक है। मैं बहुत जल्दी जल्दी में लिख रहा हूँ, अगर समझ नहीं पा रहे हो तो। तो यहाँ से हमने इस फॉर्मूले को बना लिया, अगर दिख नहीं रहा है तो आप इससे ही समझिए। तो यहाँ पे आप गुणा कर लें, छः दूनी बारह की दो हाथ में आई एक, छः पंजे तीस और एक इकतीस, मतलब ये हो गया इनका, ठीक है।
अब देखिए दोस्तों, अब हमने क्या किया है, हमने ये किया कि अब हमने हमें कितने परिणाम चाहिए, हमें ग्यारह परि छठा परिणाम चाहिए। तो मैं हिंदी के छः को मिटा के गणित के छः लिख देता हूँ, इससे आपको समझ में आए। तो हमने कहा ये टोटल कितने हो गए, छः और छः बारह परिणाम, छः और छः बारह परिणाम हो गए, ठीक है। और इनका टोटल कितना हो गया, दो सौ चौरानवे और तीन सौ बारह को जोड़ लो, कितना हो रहा है, चार और दो छः, नौ और एक दस की जीरो हाथ में आई एक दो तीन पाँच और छः सौ छः, ठीक है। और ग्यारह परिणामों का कितना दिया है, ग्यारह परिणामों का योग कितना दिया है यहाँ पे हम वो भी पाँच सौ पचास, तो पाँच सौ पचास इसमें से घटा दें तो हमें कौन सा मिल जाएगा, जो छठा परिणाम है, बारह में से ग्यारह का जो बचा हुआ परिणाम मिल जाएगा, और वही परिणाम कौन सा होगा हमारा जो वो पूछ रहा है वो, ठीक है। छठा परिणाम पूछ रहा है तो छठा परिणाम और जौन सा भी, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए छः में से जीरो गई छः, दस में से पाँच गए पाँच, पाँच में से जीरो गए पाँच, यही आ गया हमारा छप्पन। तो देखिए दोस्तों, हमने इस मेथड से भी समझने की कोशिश की, आप शायद देख पा रहे होंगे कैमरा थोड़ा इशू है, तो समझने की कोशिश कीजिए। तो इसको हम बेसिक बेसिक मेथड से ऐसे करेंगे। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप इससे ना करें, क्योंकि इससे थोड़ा बड़ा हो जाता है और कैलकुलेशन ज़्यादा करना पड़ती है, हमें गुणा ज़्यादा करना पड़ते हैं, कैलकुलेशन ज़्यादा करना पड़ती है। और ये जो वाली मेथड है इसमें हमें कैलकुलेशन कम करनी पड़ती है, तो मैं ये मेथड का आपको रिकमेंड करूंगा। तो दोस्तों ऐसे हमारे बहुत क्वेश्चन बनते हैं कि सात क्रमागत संख्याओं का औसत ये हो तो सबसे बड़ी संख्या कौन सी होगी, सबसे छोटी संख्या कौन सी होगी। यदि सात लगातार विषम संख्याओं का योग औसत ये है, यदि आठ लगातार सम संख्याओं का औसत ये है, तो सबसे छोटी सम संख्या कौन सी है, सबसे बड़ी संख्या कौन सी है। तो इस टाइप के क्वेश्चन दोस्तों बहुत ही सरल होते हैं और हम इन क्वेश्चन को हमारे करने की अप्रोच क्या होनी चाहिए। तो यहाँ पे मैंने ये क्वेश्चन लिखा है, यदि सात क्रमागत संख्याओं का औसत तैंतीस है तो इनमें से सबसे बड़ी संख्या कौन सी है। तो देखिए क्रमागत का मतलब होता है दोस्तों लगातार, क्रमागत का मतलब क्या होता है लगातार, क्रमागत मतलब होता है हमारा लगातार, ठीक है। तो इनका औसत कितना है तैंतीस है। तो मैं देखिए यहाँ पे दोस्तों कुछ आपको बेसिक मेथड से बताता हूँ एक बार, फिर मैं बताऊंगा अपनी मेथड होनी क्या चाहिए करने की। तो क्रमागत का मतलब मान लो मैंने पहली संख्या x मान ली, अब दूसरी क्या होगी x प्लस वन होगी, ठीक है। तीसरी संख्या क्या होगी x प्लस टू होगी, चौथी संख्या क्या होगी x प्लस थ्री होगी, पांचवी संख्या क्या होगी x प्लस फोर, छठी संख्या x प्लस फाइव और सातवीं संख्या x प्लस सिक्स। ये मैंने छः संख्या लिख दी, उन्होंने छः संख्या का ही सात संख्या का बोला था, सात क्रमागत संख्या। तो क्रमागत है दोस्तों, क्रमागत का मतलब है अगर ये एक है, x की जगह आप एक रखोगे तो ये कितनी हो जाएगी एक प्लस एक दो हो जाएगी, ये तीन, ये चार, ये पाँच, ये छः, ये सात। तो देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात ये लगातार हो गई ना, तो इसलिए हमने इनको ये मान लिया, ठीक है। तो अब इनका औसत तैंतीस है, तो औसत का मतलब होता है एवरेज बराबर होता है हमारा, औसत बराबर होता है कुल परिणामों का योग या कुल परिणामों का योग, मैं शॉर्ट में लिख दे रहा हूँ, मैंने ये बता दिया, ठीक है, बटे कुल परिणामों की संख्या। अगर आपको स्पेलिंग में समझ में नहीं आ रहा है, क्योंकि मैं बहुत फास्ट में लिख रहा हूँ, मुझे ऐसा मानना है कि आपको ये याद है इसलिए, ठीक है। कुल परिणामों का योग बटे कुल परिणामों की संख्या, तो हम इनका जोड़ करना पड़ेगा हमें। तो देखिए अब मैं फॉर्मूला मिटा रहा हूँ, ठीक है। तो हमने कहा एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो नीचे क्या आ जाएगा हमारा, ये सात आ गया। कुल परिणामों की संख्या कितनी है, सात संख्याएं हैं, तो ये सात आ गए, ठीक है। अब देखिए कुल परिणामों का योग, तो इन सबको जोड़ना पड़ेगा मुझे। अब पहली संख्या को जोड़ो, फिर ये भी इसको जोड़ना पड़ेगा। देखिए मैं यहाँ पे एक बार लिख देता हूँ एक्स प्लस, इन सारी संख्याओं को जोड़ना है, तो ए एक्स एक्स जुड़ जाएंगे, दो एक्स, तीन एक्स, चार एक्स, पाँच एक्स, छः एक्स, सात एक्स, कितना होगा सात एक्स प्लस, अब संख्या संख्या जोड़ लो, तो दो और एक तीन, तीन और तीन छः, छः चार दस, पाँच पंद्रह और छः इक्कीस, तो इक्कीस हो गए। हो गया कि नहीं हो गया, हो गया, ठीक है। अब हमने कहा औसत, ये औसत के बराबर में चल रहा है, तो औसत बराबर क्या आ गया अब हमारा सात एक्स है और प्लस इक्कीस है, तो ये सात का मतलब है दोनों के बटे में है, तो हम अलग अलग ले लेते हैं, अलग दोनों के बटे में है इसलिए अलग अलग ले लिया, ठीक है। तो सात से सात कट गया और सात दिया इक्कीस, तो यहाँ पे औसत बराबर क्या आ गया मुझे ज़रा बताएं। औसत बराबर आ गया हमारा एक्स प्लस थ्री, यही आ गया एक्स प्लस थ्री, ठीक है। तो एक्स प्लस थ्री आ गया। अब देखिए ध्यान से दोस्तों, औसत दिया कितना है हमें, तैंतीस दिया है, औसत तैंतीस दिया है, तो x प्लस थ्री की औसत तैंतीस दिया है, तो औसत की जगह आप मैं क्या रख दूंगा अब जी, तैंतीस रख रहा हूँ, ठीक है। तो यहीं पे मैं मिटा के रख रहा हूँ, तो औसत की जगह आप कितना रख दिया, तैंतीस रख दिया। तो तीन इस साइड आ गए, तो x बराबर क्या हो गया, तैंतीस माइनस तीन बराबर कितना हो गया, तीस। तो x बराबर कितना आ गया मेरा, तीस आ गया, आ गया x बराबर तीस। अब x बराबर तीस मैं यहाँ रख देता हूँ, तो पहली संख्या क्या हो गई मेरी, तीस हो गई, ठीक है। दूसरी संख्या क्या हो गई, इकतीस हो गई, क्योंकि x की जगह आप तीस रखूँगा और तीस यहाँ पे तीस रखूँगा और दो जुड़ जाएगा, तीसरी संख्या बत्तीस, और ये कितनी हो जाएगी बताओ, तैंतीस, ये चौंतीस, ये पैंतीस और ये छत्तीस, हो गई छत्तीस। बोल रहा है सबसे बड़ी संख्या कौन सी होगी, सबसे बड़ी संख्या कौन सी, तो हमारी सबसे बड़ी संख्या कौन सी है, छत्तीस, ठीक है। यही हमारा आंसर है, छत्तीस ही हमारा क्या है, छत्तीस ही हमारा क्या है आंसर। तो देखिए दोस्तों कितना कठिन हुआ ना, हमने पहले इनको जोड़ा, इनका करा, तो हम इसका मुंह से मतलब ओरली क्वेश्चन को पढ़ के भी आंसर ला सकते हैं, तो वो अप्रोच मैं आपको अब बताऊंगा। तो देखिए मैं बताता हूँ आपको वो कैसे करना है, ठीक है। आपने ये उतार ही लिया होगा, देखिए मैं बताता हूँ आपको वो कैसे करना है, ठीक है। ऐसे हम नहीं करना। देखिए यहाँ पे सात लगातार संख्याएं बोल रहा है, तो दोस्तों देखिए मैंने मान लिया एक संख्या हमारी ये है, दूसरी ये है, ये तीसरी है, ठीक है, ये चौथी है, ये पांचवी है, ये छठी है और ये सातवीं। सात लगातार संख्याएं बोल रहा था, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात संख्याएं हो गई, सात संख्या। अब देखिए वो क्या बोल रहा है, अब वो बोल रहा है संख्याओं का औसत तैंतीस है। तो मैंने दोस्तों आपको बताया था औसत होता क्या है, मैंने बताया था औसत होता है किसी भी चीज़ का माध्य, माध्य, माध्य बोले तो बीच, बीच की चीज़ को हम क्या बोलते हैं, औसत। जैसे कि ये लाइन है, इस लाइन का औसत क्या है, इस लाइन का औसत ये है, मतलब इनका माध्य, मतलब इनका बीच, माध्य, माध्य को ही हम क्या कहते हैं, औसत कहते हैं। तो माध्य क्या है, औसत, मतलब बीच, किसी भी चीज़ का जो बीच निकालते हैं वही हमारा क्या होता है, औसत होता है। ठीक है, तो ये मैं बताना चाहता हूँ, मैं कहूँ ये इनका बीच क्या है। देखिए एक दो तीन, एक दो तीन, इनका बीच ये हैगा, ये हैगा, देखिए ये है कि नहीं है, क्योंकि तीन इस साइड और तीन इस साइड, यही है इनका बीच। देखिए एक दो तीन इस साइड हो गई, एक दो तीन इस साइड हो गई, ये इनका बीच आ गया। और दिया कितना है औसत, माध्य मतलब या औसत तैंतीस दिया हुआ है, तो इस डिब्बे की वैल्यू कितनी है, तैंतीस है। अब जी क्रमागत संख्या है तो अगली क्या होगी, इकतीस, फिर बत्तीस, फिर क्या होगी, तैंतीस, है कि नहीं, तैंतीस होगी, नहीं सॉरी एक तैंतीस तो हमें दिया ही हुआ है, तैंतीस हमें दिया ही हुआ है। तो अगली क्या होगी, एक ज़्यादा, तैंतीस से चौंतीस, फिर कितनी होगी पैंतीस, और फिर एक ज़्यादा कितनी, छत्तीस, छत्तीस। आई बात समझ में, जे एक सौ छत्तीस मत समझना, जी क्या है, छत्तीस है। ठीक है, तो यही हमसे पूछा था सबसे बड़ी संख्या कौन सी है, तो हम कह देंगे छत्तीस है। कौन सी, अगर सबसे छोटी पूछे तो ये घटाते जाओ, तैंतीस से पहले क्या आता है बत्तीस, बत्तीस से पहले क्या आता है इकतीस, इकतीस से पहले क्या आता है तीस, सबसे छोटी पूछे तो तीस हमारा आंसर है ना दोस्तों, आसान। तो ऐसे क्वेश्चन को हम बिना डब्बे बना के भी कर सकते हैं। मन में सोचिए, वो बोल रहा है सात क्रमागत संख्या औसत तैंतीस है, हमने कहा तैंतीस है, सात संख्या है, तीन इधर तीन इधर, मतलब बीच में तैंतीस है, तो तैंतीस में तीन और जोड़ना है, तो तैंतीस प्लस तीन कितना हो गया, तैंतीस प्लस तीन। देखिए कैसे, देखिए टोटल हमारी कितनी संख्याएं हैं, सात संख्याएं हैं कि नहीं है। तो मैंने कहा और इनका औसत कितना है तैंतीस, मतलब इनकी जो बीच की संख्या है वो है क्या तैंतीस, औसत या बीच की संख्या। तो मैंने कहा तीन संख्या तो इस साइड होंगी, क्योंकि टोटल कितनी संख्या है सात, और सात और तीन संख्याएं कौन किस साइड होंगी, इस साइड होंगी। ठीक है, अब इस, इस मेथड से भी इसको भी अगर छोड़ना चाहें छोड़ सकते हैं, ऐसे आपने उतार ही लिया होगा, मैंने बोला था कॉपी पेन उठा के बैठिए। तो तीन संख्या इधर है, तो तीन और तीन छः और एक जे संख्या सात संख्याएं हो गई। तो सबसे बड़ी संख्या पूछ रहा है तो यही होगी वो संख्या, तीन में जे प्लस तीन कर दो, ती, तीन और तीन तैंतीस और तीन छत्तीस, सबसे बड़ी संख्या छत्तीस है। सबसे छोटी बोले तैंतीस में तीन घटा दो कितनी बची तीस, सबसे छोटी तीस है। तो I hope दोस्तों आप समझ पा रहे होंगे और हम मज़ेदार और क्वेश्चन लेते हैं। देखिए दोस्तों मैंने एक सेम और क्वेश्चन लिया है कि आपको अच्छे से समझ में आए, और मैंने बस संख्या को थोड़ा चेंज कर लिया। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे बोला सात क्रमागत संख्याओं का औसत उनतीस है, अब पहले तैंतीस था अब उनतीस है, तो इनमें से सबसे बड़ी संख्या कौन सी होगी। मैंने कहा देखिए दोस्तों कितनी संख्या है सात, आपकी मैं ऐसे बना लेता हूँ दो, ये तीन, ये चार, ये पाँच और ये छः, और ये इधर सात, टोटल सात संख्याएं है कि नहीं, ठीक है। तो इनका औसत उनतीस, मैंने बोला था औसत मतलब माध्य, माध्य मतलब बीच की संख्या, तो बीच की संख्या एक दो तीन इस साइड, एक दो तीन उस साइड, मतलब ये कितनी है उनतीस है। तो सबसे बड़ी संख्या पूछा है तो हमने कहा उनतीस से ये कौन सी, और क्रमागत हैं, लगातार है, मतलब एक एक बढ़ाए बढ़ेगा इनमें, तो उनतीस से तीस, फिर ये इकतीस, फिर ये बत्तीस, तो यही हमारा आंसर हो गया बत्तीस। बत्तीस ही सबसे बड़ी संख्या। तो हम बिना डब्बे के भी कैसे करेंगे, हमने कहा टोटल कितनी संख्या है, सात संख्या है, जिनमें से बीच की संख्या कितनी है उनतीस है। तो सात संख्याएं हैं, तीन संख्याएं इधर होंगी, ठीक है, तीन संख्याएं इधर होंगी और तीन संख्याएं इधर होंगी, है कि नहीं। और टोटल है बीच की संख्या है उनतीस और तीन इधर है और तीन इधर है, तो सबसे बड़ी पूछ रहा है तो उनतीस और तीन कितना होता है बत्तीस, तो यही हमारा आंसर हो गया। अगर सबसे छोटी बोले उनतीस में से तीस गए तो कितना बचेगा छब्बीस, यही हमारा आंसर हो जाए। तो I hope दोस्तों आप समझ पा रहे होंगे, इंटरेस्ट आ रहा होगा पढ़ने में। लाइक करते जाइए, शेयर करते जाइए दोस्तों, बहुत मेहनत से आपके लिए हम कंटेंट ला रहे हैं। तो आज के हम जो आज के वीडियो में हम सारी जो क्रमागत, विषम, सम, इन सारी संख्याओं को हम कवर कर लेंगे। फिर नेक्स्ट वीडियो में और अच्छे मज़ेदार क्वेश्चन पढ़ेंगे। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे क्या आएगा, चार क्रमागत सम संख्याओं का औसत सत्ताईस हो, तो इनमें से सबसे बड़ी संख्या कौन सी है। देखिए यहाँ पे सम संख्या बोल दी और हमने बोला सम संख्याएं कौन सी होती हैं, सम संख्याएं दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, ऐसी संख्याएं कौन सी होती हैं हमारी, ये सम संख्याएं होती हैं, इन्हें हम सम संख्याएं बोलते हैं, ठीक है। तो ये बात याद रखें आप कि सम संख्याएं क्या होती हैं, विषम क्या होती हैं, एक, तीन, पाँच, सात, ये नौ, ये कौन सी संख्या है हमारी, विषम संख्या है। तो ये आपको याद होनी चाहिए, सम संख्या क्या होती है, विषम संख्या क्या होती है, ठीक है। तो चार क्रमागत, तो मैंने कहा एक, दो, तीन, चार, चार क्रमागत सम संख्याएं। तो मैंने कहा पहली सम संख्या कौन सी होती है दोस्तों, पहली सबसे छोटी सम संख्या कौन सी है? आप बोलोगे सबसे छोटी संख्या एक, नहीं एक तो विषम होती है, सबसे छोटी सम संख्या है दो, तो ये क्या हो गया, दो हो गया। अभी नहीं, दो नहीं, इनका औसत कितना है सत्ताईस हो, तो इनमें से सबसे बड़ी संख्या कौन सी है। अब देखिए दोस्तों लफड़ा हो गया, आपने तो बोला था औसत मतलब होता है बीच की चीज़, माध्य की चीज़, यहाँ पे तो दो इस साइड दो इस साइड, बीच हो ही नहीं रहा, हो ही नहीं रहा। अगर पाँच होती, पाँच होती तो बीच हो रहा था कि दो इस साइड तो दो इस साइड, ये बीच बन जाती। लेकिन दोस्तों यहाँ पे भी बीच है, अगर आप ध्यान से देखें तो। तो देखिए इसका बीच क्या है, ये है, ये। तो देखिए दो संख्या इस साइड हो गई, दो संख्या इस साइड हो गई, बीच हमारा ये बन गया, बन गया। अब क्या बोल रहा है वो, तो इनमें से सबसे बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए। तो हमें पता है दोस्तों अगर पहली संख्या दो होती है, सम संख्या पहली संख्या क्या है दो, दूसरी क्या होती है चार, तीसरी क्या होती है छः। तो मतलब हम जानते हैं दो दो के अंतर से होती हैं, इनमें दो जोड़ दो तो अगली सम संख्या मिल जाती है, जैसे फिर क्या होती है आठ, इसमें दो जोड़ दो तो अगली मिल जाती है, फिर क्या होती है दस, इसमें दो जोड़ दो तो अगली मिल जाती है, मतलब दो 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 के अंतर से हमारी सम संख्या होती है। तो देखिए यहाँ पे दोस्तों, यहाँ पे सत्ताईस है, अब यहाँ पे पहले हम दो नहीं जोड़ेंगे क्योंकि ये बीच में है, एक इस साइड होगा एक इस साइड, तो इसमें तो हम एक जोड़ेंगे तो ये कौन सी हो जाएगी अट्ठाईस, और अब इसमें दो जोड़ेंगे तो कितनी हो जाएगी तीस। तो वो बोल रहा है सबसे बड़ी सम संख्या कौन सी है, तो हम सबसे बड़ी संख्या सम संख्या कौन सी है, तीस है, यही हमारा आंसर है। अगर सबसे छोटी बोले तो सत्ताईस के बाद क्या आता है छब्बीस, इसमें तो छब्बीस आएगा, लेकिन अब इसमें से दो घटेगा तो क्या चौबीस, तो सबसे छोटी कौन सी हो गई चौबीस हो गई। और भी क्वेश्चन करेंगे, अगर आपको समझ में नहीं आ रहा हो तो प्रेशर ना लें, हम और भी क्वेश्चन से आपको समझाने की कोशिश करेंगे। कि दोस्तों मैंने एक और क्वेश्चन लिया है, आया हुआ क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि सतत पांच विषम संख्याओं का औसत पंचानवे है, अवरोही क्रम में चौथी संख्या कौन सी है। देखिए दोस्तों सतत मतलब होता है हमारा लगातार या क्रमागत, और यह सतत हमारी बात एक ही होती है, लगातार भी बोल सकते हैं इस चीज़ को, ठीक है। तो देखिए दोस्तों मैं आपको पहले बताऊं, पांच संख्याएं हैं तो हमने पांच डिब्बे बना लिए। अब मैं इसकी दो मेथड बताऊंगा आपको, तीन चार पाँच बन गए। अब देखिए पांच विषम संख्या का औसत पंचानवे, तो हमने कहा दो इधर दो इधर, इसका कितना है ये पंचानवे है हमारा, पंचानवे है। अब वो कह रहा है अवरोही क्रम में, तो हमने कहा अगली कितनी होगी, हमने पता है कि विषम संख्याएं क्या होती हैं, एक तीन पाँच सात, इस तरीके की हमारी विषम संख्या होती है। तो हम देखते हैं अगर दो दो के अंतर पर होती हैं, प्लस दो करेंगे तब तीन बनेगा, फिर तीन में प्लस दो करेंगे तो पाँच बनेगा, फिर पाँच में दो जोड़ेंगे तो सात बनेगा। तो मतलब सम और विषम संख्याएं हमेशा दो दो के अंतर पर होती हैं, ठीक है। तो हमने कहा अगली कितने पे होगी, अगली हमारी होगी प्लस दो पे, और फिर इससे अगली होगी फिर प्लस दो पे। इस साइड जाएंगे तो वो क्या होगी माइनस दो, और इस साइड जाएंगे तो माइनस दो, ऐसे होती हैं। तो हमने कहा पंचानवे में दो जोड़ा अगली संतानवे होगी, संतानवे में जो दो जोड़ेंगे तो अगली निन्यानवे होगी, ठीक है। इधर जाएंगे पंचानवे में से दो घटाएंगे तो तिरानवे होगी, तिरानवे में से दो घटाएंगे तो इक्यानवे होगी, है कि नहीं। वो बोल रहा है अवरोही क्रम में चौथी संख्या कौन सी है, तो हम अवरोही मतलब होता है घटते क्रम में, कौन से क्रम में, घटते क्रम में, घटते क्रम में मतलब बड़े से छोटे क्रम में। तो हमने कहा सबसे बड़े ये है, तो चौथे, चौथी संख्या, चौथी पूछ रहा है, चौथी, तो हमने कहा घटते क्रम में घट रहा है, एक दो तीन चार, चौथी संख्या क्या है हमारी, ये है, मतलब नाइन्टी थ्री, यही नाइन्टी थ्री हमारा क्या है आंसर है। तो I hope दोस्तों आप समझ पा रहे होंगे, मज़ा आ रहा होगा आपको। और क्वेश्चन लेते हैं एक दो और हम। तो देखिए दोस्तों एक और हमने क्वेश्चन लिया है, बैंक पीओ में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। क्या बोल रहा है, ए बी सी तथा डी चार क्रमागत विषम संख्याएं हैं जिनका औसत बयालीस है, बी तथा डी का गुणनफल ज्ञात कीजिए। तो हमने कहा कौन कौन सी संख्याएं हैं हम लिख लेते हैं पहले। ए है, ठीक है, बी है, सी है और डी है, चार संख्याएं हैं, चार लिख लें, ठीक है। विषम संख्याएं हैं जिनका औसत बयालीस है। तो हमने कहा, जैसे कि हमने कहा यहाँ पे हम एक एक गोला बना देते हैं, इनके पीछे हमें याद रहे कौन सी कौन सी है, ये चार संख्याएं हैं, इनके नाम ए बी सी डी है।
इनका जो औसत है वो बयालीस है। हमने कहा दो इस साइड दो इस साइड, मतलब इस जगह का क्या है बयालीस है। यहाँ पे भी जो भी संख्या हो उसका औसत बयालीस है, ठीक है। तो हमने कहा बी तथा डी का गुणनफल ज्ञात कीजिए। तो हमने कहा अगली कौन सी होगी, तिरतालीस, तिरतालीस होगी अगली, बयालीस के बाद अगली तिरतालीस, और इधर इकतालीस। तो हमने कहा इकतालीस में दो जोड़ ले तिरतालीस, अब अगली कब आएगी, दो जोड़ने के बाद, तो तिरतालीस में दो जोड़ोगे तो पैंतालीस। देखिए दोस्तों जब बीच में हो, जब हमारा ये गोला में ना हो, बीच में हो, तब हम एक जोड़ते हैं, एक जोड़ देते हैं, और जब गोला से दूसरे गोला में जाना हो तब हम दो जोड़ते हैं, जब सम विषम की बात हो रही हो। अगर लगातार संख्या या क्रमागत संख्याओं की बात हो रही हो तब तो हम एक ही जोड़ते हैं, लेकिन सम या विषम की बात हो रही हो तब हम दो दो जोड़ते हैं। तो पैंतालीस हो गई, इकतालीस हो गई। इसके बाद इसमें से दो हम घटाएंगे, हम अगर इस साइड आएंगे तो दो और कम कर दो तो उनचालीस हो गई, उनचालीस हो गई। यहाँ पे क्या पूछ रहा है हमसे दोस्तों, यहाँ पे पूछ रहा है बी तथा डी का गुणनफल ज्ञात कीजिए। तो बी कितनी है, बी तथा डी का मतलब बी गुणा डी ज्ञात करना है हमारे लिए। तो बी कितना है यहाँ पे इकतालीस गुणा डी कितना है यहाँ पे हमारा पैंतालीस। तो इकतालीस गुणा पैंतालीस कर दीजिए, पाँच एकम पाँच, ठीक है, पाँच चक्को बीस और चार चौबीस की चार हाथ में आई दो, चार चक्को सोलह और दो अठारह, तो क्या हो गया अठारह पैंतालीस, यही हमारा आंसर हो गया। तो I hope दोस्तों आपको समझ में आ रहा होगा। एक क्वेश्चन और लेते हैं और फिर इस वीडियो को हम ख़त्म करते हैं। तो देखिए दोस्तों अभी हमने एक गुणनफल वाला क्वेश्चन किया कि मतलब दो संख्या का गुणनफल क्या होता है। अब हम उसी तरीके से अंतर वाला भी कर लेते हैं। तो यहाँ पर क्या है, यदि सात लगातार सम संख्याओं का औसत चौरासी है तो पहली संख्या और आखिरी संख्या का अंतर कितना है। देखिए दोस्तों यहाँ पे मैं एक और कंसेप्ट समझाने की आपको कोशिश करूँगा, अगर आप समझ जाएंगे तो मज़ा आ जाएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे सात लगातार संख्याएं बोल रहा है, तो हमने कहा एक दो तीन चार पाँच छः और ये सात, ठीक है, सात लगातार सम संख्या, ये सात, ठीक है। अब देखिए दोस्तों इसमें फंडा क्या आएगा, मैं कहना क्या चाहता हूँ, का औसत चौरासी है मतलब बीच की संख्या, औसत क्या होता है बीच की, ये चौरासी है। तो हमें पता है जब सम और विषम की बात करें तो सम संख्या के क्या होती हैं, दो चार छः आठ। ये मैं कितनी बार बता रहा हूँ आपको, इसलिए बता रहा हूँ कि हमेशा दो दो के अंतर पर होती हैं, अगली फिर दो के बाद आएगी, फिर अगली फिर दो के बाद आएगी, ऐसा ये दो दो के अंतर पर होती हैं। तो मैंने कहा यहाँ पे दो का अंतर आएगा प्लस दो, तो अगली क्या होगी छियासी सम है, यहाँ पे प्लस दो तो अगली क्या होगी अट्ठासी, यहाँ पे प्लस दो तो अगली क्या होगी नब्बे, होगी कि नहीं होगी। यहाँ पे अब माइनस इस साइड आते हैं तो माइनस कितना हो जाएगी बयासी, इसमें से फिर दो माइनस अस्सी, इसमें से फिर दो माइनस कितनी हो जाएगी सेवेंटी एट। ये हो गई वो संख्याएं हमने निकाल दी। अब लेकिन समझना क्या, यहाँ पर बोल रहा है आखिरी संख्या का, पहली संख्या, पहली संख्या और आखिरी संख्या का अंतर कितना होगा। तो हमने कहा आखिरी संख्या कितनी है नब्बे, और पहली संख्या कितनी है? अठहत्तर, इनका अंतर ले लो, अंतर, अंतर मतलब घटाना, तो वो कितना आ गया? दस में से आठ गया दो बच्चा, आठ में से सात गया एक, तो वो आ गया बारह। तो बारह ही हमारा क्या हुआ? आंसर हुआ। देखिए दोस्तों यहाँ पे मैं आपको एक और कंसेप्ट समझाना चाहता हूँ जो कि अगले क्वेश्चन में काम आएगा, बहुत मज़ेदार कंसेप्ट है। देखिए मैं क्या कहना चाहता हूँ, मैं कहना चाहता हूँ यहाँ पे संख्याएं कितनी है? सात है, संख्याएं सात हैं, हैं एक दो तीन चार पाँच छः सात, संख्याएं सात हैं और इनके बीच के जो गैप हैं, जो अंतर है, गैप, गैप, देखिए संख्या कितनी है? संख्या सात है, सात है। अभी ये क्वेश्चन तुम्हारा हो चुका, ये लिख दीजिए, मैं ये अलग से समझा रहा हूँ इसमें, ठीक है। संख्याएं सात हैं और इनके गैप कितने हैं? देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, तो गैप कितने हैं? छः। तो हमेशा गैप संख्या से एक कम होता है, मतलब अगर संख्या सात है तो गैप कितना होगा? छः। अगर संख्या पाँच होंगी तो गैप कितने होंगे? चार। अगर संख्या तीन होंगी तो गैप कितने होंगे? दो। तो मतलब गैप हमेशा एक कम होता है संख्या से, ठीक है। तो हमने कहा गैप कितने हो गए? एक दो तीन चार पाँच छः, तो हमने गैप कितने लिख दिए? छः। अंतर, अंतर कितने हैं? छः। तो अब एक बात बताइए, प्रत्येक अंतर कितने का आएगा? प्रत्येक अंतर दो दो का आएगा, दो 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 दो, प्रत्येक अंतर दो का आएगा। तो जी छः अंतर की वैल्यू क्या हो गई? छः गुणा दो मतलब बारह, यही बारह हमारा आंसर है। मतलब जब अठहत्तर में अगर हम बारह जोड़ेंगे तभी तो नब्बे आएगा, और वही गैप, गैप ही क्या है इनका अंतर, मतलब इनका अंतर पूछा है पहली संख्या से और इस संख्या तक का जाने का। तो हमने कहा छः गैप है, प्रत्येक गैप दो का है, छः दूनी बारह, बारह बा-, एक दूसरे से ये बारह दूरी पे हैं। अगर इसमें बारह जोड़ दोगे तो ये नब्बे बन जाएगा, अगर नब्बे में से बारह घटा दोगे तो अठहत्तर बन जाएगा, और वही बारह हमारा वैसे आंसर आ रहा था। अब दोस्तों ऐसी संख्याओं का हम, इसका मैं कंसेप्ट बताने का मेरा मतलब क्या है कि गैप एक कम होता है। देखिए दोस्तों इसी क्वेश्चन में मैं आपको बना के बताता हूँ कि क्वेश्चन कैसा आ सकता है, जो कि बड़े लेवल के एसएससी में आता है और ये कहीं ना कहीं आपको देखने को ज़रूर मिलेगा अगर आया तो। देखिए यहाँ पे सात थी, अभी तो सात थी, सात संख्याएं थी। तो यहाँ पे अब जब क्या होगा, जब क्या होगा कि अगर संख्याएं, अगर संख्याएं हमारी ज़्यादा हो जाएं, जैसे कि संख्याएं यहाँ पे मान लो हो गई इकसठ हो गई, इकसठ, तो यहाँ पे बोल दिया इकसठ लगातार, और यहाँ पे कर लो विषम, क्योंकि सम वाला तो हम कर चुके हैं, एक विषम कर लो, ठीक है। तो इकसठ लगातार विषम संख्याओं का औसत चौरासी है, तो पहली संख्या और आखिरी संख्या का अंतर कितना होगा, पहली संख्या और आखिरी संख्या का अंतर कितना होगा, या ऐसे ज्ञात कर लो तो, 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 तो ऐसा कर लो इस क्वेश्चन को, तो सबसे बड़ी संख्या कौन सी ज्ञात कीजिए, सबसे बड़ी आया हुआ क्वेश्चन है दोस्तों, संख्या ज्ञात कीजिए। देखिए दोस्तों, तो देखिए दोस्तों इस टाइप के क्वेश्चन को हम कैसे करेंगे। अब देखिए दोस्तों अभी तक क्या होता था कि पाँच छः सात होती थी तो आप डिब्बे बना लेते थे कि यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच संख्या, पाँच संख्या दी होती थी तो पाँच डिब्बे बन जाते थे, सात दी हुई होती तो सात डिब्बे बन जाते थे। यहाँ पे तो अब इकसठ दे दी, इकसठ डिब्बे कब तक बनाओगे, पूरा बॉडी भर जाएगा और पेपर देने जाओगे तो आधे घंटे तक तो इकसठ डिब्बे ही बनाते रहोगे। तो ऐसे के लिए ही हमने वो गैप वाला सिस्टम बताया, नंबर और गैप वाला। देखिए उसका हम यूज कैसे करते हैं। यहाँ पे बोल रहा है इकसठ लगातार संख्या है, तो मैंने कहा देखिए टोटल इकसठ संख्या है, तो मैंने कहा एक संख्या ये है और बाकी तीस संख्या इधर है। कितनी संख्याएं हैं? तीस संख्याएं इधर है। मैंने पूरे डब्बे बनाने की जगह डायरेक्ट लिख दिया तीस संख्याएं इधर हैं और तीस संख्याएं इधर हैं और बीच की ये एक संख्या है, तो टोटल हो गई ना इकसठ, तीस तीस साठ और एक टोटल इकसठ हो गई। तो बीच की संख्या ये हमारा क्या औसत है, वो है चौरासी, है कि नहीं, चौरासी औसत है, ठीक है। तो सबसे बड़ी संख्या पूछिए। तो दोस्तों मैंने आपको बताया था अगर हमारी चार संख्याएं हों, मान लो चार संख्याएं हैं, एक दो तीन चार, तो इनके बीच का अंतर कितने, गैप कितने बनते हैं, एक दो तीन। अगर संख्याएं चार हैं, अगर संख्याएं चार हैं तो गैप यानी अंतर कितने बनेंगे, तीन बनेंगे। अंतर कितने बनेंगे, तीन बनेंगे। तो उसी तरीके से मैंने कहा अगर यहाँ पे संख्याएं टोटल कितनी है, मैंने कहा यहाँ से इसको ब्रेक कर दो अभी, तो इस साइड की से हमें अब कोई लेना देना नहीं, हमें अब इन सबसे ही लेना देना है। तो हमने कहा टोटल अब संख्याएं कितनी है, देखिए इधर से हमें अब कोई लेना देना नहीं, इधर से। तो हमने कहा टोटल संख्या तीस तो ये है और एक संख्या ये है, मतलब टोटल इकतीस संख्याएं हैं हमारी, टोटल इकतीस संख्याएं हैं। तीस संख्या तो ये है और एक ये है, टोटल इकतीस संख्याएं हो गई, हो गई। अब हमसे पूछ रहा है वो कि सबसे बड़ी संख्या, मतलब ये संख्या हमें पता करना है, ठीक है। तो मैंने आपको बताया था अगर संख्या इकतीस है तो इनके गैप कितने होंगे, एक कम, तो गैप कितने हो जाएंगे, तीस होंगे कि नहीं होंगे। अगर संख्या पाँच होती हैं, तीन चार पाँच, तो इनके गैप कितने होते हैं, एक दो तीन चार, एक कम हुए। अगर संख्याएं पाँच हैं, एक दो तीन चार पाँच, तो गैप एक दो तीन चार, एक कम। तो ऐसे ही अगर जहाँ पे इकतीस संख्या हैं, तीस ये और एक संख्या ये, टोटल इकतीस संख्या हैं, तो इनके गैप कितने हुए, तीस। और दोस्तों प्रत्येक गैप जो होता है वो दो का होता है, अगर सम और विषम की बात करी जा रही हो तो, सम और विषम की, तो दो का गुणा कर दो, टोटल आ गया साठ, आ गया साठ। तो अगली जो संख्या है वो उस बीच में उसके साठ और जोड़ने जाएं, मतलब इनके गैप जोड़ने जाएं तो ये संख्या मिल जाएगी। तो यहाँ तक पहुँचने के लिए हमें साठ और जोड़ना पड़ेगा। तो चौरासी में साठ जोड़िए तो चार में जीरो जोड़ोगे चार, और आठ में छः जोड़ोगे तो चौदह, तो एक सौ चवालीस ही हमारी सबसे बड़ी संख्या होगी। I hope दोस्तों आप समझ गए होंगे। अगर फिर भी आप नहीं समझते हैं तो हमें कमेंट करके बताइए, हम अगले वीडियो में और अच्छे से समझाएंगे और हम वीडियो लाएंगे। दोस्तों वीडियो को सपोर्ट कीजिए, हमें सपोर्ट कीजिए, आप कमेंट करके बताइए, क्योंकि आपके सपोर्ट के बिना हमें एनर्जी नहीं मिलती और बिना एनर्जी के हम वीडियो कैसे बना पाएंगे। तो हमें एनर्जी दीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट करके बताइए कि आपको मज़ा आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।